अगली कॉलर है हमारे साथ मम्ता जी स्वागत है आपका जी मैं बहुत बहुत नमस्कार आपको जी नमस्कार मैं जी मैं आपको बात करने चाहिए बहुत दिन से लगा रहा है तो पहली बार लगा आपको बहुत बहुत धन्वान मैं बात कर लिए स्वागत है आपका जटा जी जी, नमस्क्राइब सेर, आप तो हदनारो साल जी है, सर, आपका प्रोग्राम देखती हूं, ने, जी, तब मुझे, हकिन साब मुझे प्यास बिलकुल नहीं लगती, जी, और खाना बिलकुल हदना नहीं होता, कुछ भी खाना, एक्षय नहीं होती खाने के लिए, छी, ठीक, और प्यास बहुत दिन हो गए, कन सालों हो गए, बर्सों हो गए, आयू बता दिये अपनी, जी मेरी पता से उपर है, ठटपन, ठटपन के लगवाद, चो देखे, प्यास लगने के लिए, एक मामूली सी चीज़ बता रहा हूँ, यह जो पनवाडी पान बेचता है न, यह आइधा पान, और सादा पान, सिर्फ पान, और कुछ नहीं, चबा के खालीजे और पानी पी लीजे, इससे आपको पूरे दिन प्यास लगेगी, और आप जितना प्यास लगे उतना पानी पीज़े, और क्या सावाल का? खाना खाने की इच्छा नहीं होती और वो डाइजेस्ट नहीं होता हाँ इसके लिए आप एक नुस्का बना लीजे सौफ, सौट, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी, मेथी का दाना दीकि बहुत मश्यूर और कामियाब नुस्का माना जाता है ये युनानी का और ये नुस्का युम है कि सौफ सौग ग्राम, सौट सौग जीरा, अजवाइन सौ्ट सौ ग्राम, और धनिया, मेथी, सौसो ग्राम, इसका पॉड़र बना के रक लें और आता है नमक जैतुन दिखने में ब्लकुल नमक जैसा ही होता लेकिन साथ में अमकीन नहीं होता है, इसकी पहचान होती है, तो एक चुटकी नमक जैतुन, दो गिलास पानी मिला दें, और इस पानी से ये जो छे चीज़ों का पाउडर आपने बनाया है, ये एक चमच खाएं और ये पानी पी लें, तो ये पूरे पेट के सिस्टम पर काम करता है, दस बारा इन्फेक्शन, भूक ना लगना, इन रोगों में काम आता है, फिर लीवर हमारा सुस्त हो जाता है, एक सर तो भूक नहीं लगती, तो लीवर को कहता है कि जिम्मेदारी से काम कर अपना और तोड़ा फास्ट हो जा, कुड़नी की बड़ी सफाई करता है, और भूक लगाता है, वरम दूर करता है, इन्फेक्शन दूर करता है, बवासीर दूर करता है, बहुत सारे रोग को फाइदा करता है, इसकीन प्रबलम के लिए बहुत अच्छा है, इस तरह इस्तेमाल करें, फाइदा उठाएं. मेरट से हैं राजकली चोहान जी, स्वागत है आपका. मेरे देड़ महीना बाद भी कोल की ती, उसके भाद लगी मेरी. तो वो गौंसियार बराबर चल रहा है, मुझे बताया था कि धन्ये का एक मोग पाउड़ बनाते है, आदा गराम साम को लेती हूँ आजा सुग को, तो मुझे फिर उसमा आराम लग जाता, एसा 30% मुझे अराम लगा थीसरे चोथे भाचे महीने मा, तो उसके बाद मेरे ना दो हकते पहले मेरा सर गिर गीती, पैर मेरा शिल्फ हो गया, तो मैं इसलिए पूछ लीती, मैंने अक्सरव अगरा भिकरवाया उसका, जो अपते तो इतनी हालत खड़ाग रही कि में जो करवट लेने भी मुस्किल हो गई, उसके दवाई चल दी मेरी, तो मैं इसलिए बरावर लेही रही है, वैसा उनकी दवाई चल दीए, यही सब र दीए रिमा, ठीक है, जी, अच्छा देखिए, अभी तक तो आप ठीक भी हो जाते हैं पूरी तरह, और क्या वज़ा, एतियात करें किया करें, और इस उमर में गिरना बड़ा खतरनाक है, और यह दवा छोड़े नहीं आप, लाक्टों का कुछ भी इलाज करें, यह दवा छोड़े नहीं, और उसी तरह ले, और धनिया भी लिया करें, वो भी बहुत फायदा करता है, और वैस्टन ट्वालेट ज़रू यूज़ करें, और ऐसे चपल ले ले, आराम दे, जो चाय कित्ते ही, वह हो, लेकिन फिसले नहीं, रपट जाते हैं, अक्सर हम चिकनिया फर् बड़ी उमर के लोग बात फर्म गिर जाते हैं, और यह तो भगवार ने आपकी बड़ी सुरक्षा की नहीं, तो हड़ी टूट जाती है, कूले की, जो बॉल है वो टूट जाता है, भगवार ने आपको वो चालिया, आप एक बार फिर अच्छे हो सकते हैं, अगले कॉलर ह जाता हूं वो जो बुजर्गवार थे जिसे जिने मैंने दर्द के लिए आपके दवा दी थी, काले दोल, वो ठीक हो गया, उनकी पत्नी प्रॉबलम है और लंबा प्रॉबलम है, वो उनको कम्ज की सिकायत है, पचास मर्ज थे, और कब्ज के चलते हैं, मने भावासीर हो गया, वो परिशाने पत्ली दूबली, मने आप उसको देखेंगे तो पत्ल जूली मनें हड़ी पर सी चमड़ा चड़ा हुआ इस पर लेकिन दिन भर काम करने में और प्रकृति के बिरूद चलती है पूरा परिवार करीब करीब प्रकृति के बिरूद चलता है रात में एक बज़े तक जगना और दस ग्यारा बज़े तक सोना हाँ और उसके बाद तब यह तो प्रकृति के दिल चलना हुआ था परिशानी कब्ज का इतना है कि वह आप जब उनका पती चीख हुआ तो आप हमको तो कह रहिए कि मेरा कब्ज बावासीर पादी बावासीर है इसे चीख करो में क्याओ तक पाद मेरे पात है कुछ लेकिन पचास वरत का मैं सोचे नहीं सकता कि क्या दूँ यह दूँ dedicated आप बह। शेवा कर säenat कर चलने लगे पिर आपने उनसे कांटेक्ट किया पिर उनका इलाज किया गौंसिया दिया भगवान ने उनको अच्छा किया ये बात मैं भूली सकता कभी जीवन में और ऐसे ही लोग घर घर हैं ये अच्छे हुए तो इनकी पत्नी ने भी आपसे इलाज के लिए कहा लोग ढू मैं बहुत पिर्चन हूँ आपसे कभी दिल्ली आए तो मुलाकात करें और उनको देखिए एक तो दो बार एक चमच सुबह खाली पेट भी दे सकते हैं खाने के बाद भी एक चमच ये अरंडी का तेल इसे कैस्टॉल ऑयल भी कहते हैं एक चमच मिलाएं और एक हफ़ते तक एक ही चमच पिलाएं और जब भी पिलाएं उसके बाद गर्म गर्म चाय या पानी दोलू पी है ठीक है और इससे फाइदा कम लगे तो दो बार भी ले सकते हैं एक है एक चमच फीकश होता है ये गरम पानी ये गरम दूदे मिलाकर भी लिया जा सकता है और वही नमक दनिया मेति आपको मालूम ही है सौफ सौट जीरा अजवाय धनिया मेति का पाउडर बना ले एक चमच खिलाएं और यह पानी पिलाएं दिन में दो बार ऐसा कर सकते हैं तो उनको भी फाइदा होना मुंकिन है महराश्प्र से हैं मोहम्मध जी स्वागत है आपका असलाम आलेकु मार्किन साथ जी वाईकूम असलाम असलाम को अधर का फ्रीष्ण हो गया है और दो यह डाले उसमें टैंक तो उसमें ना मेरा को आवी मैं सिर्का ले रहा हूँ तो इस वापिस मुझे ब्लॉकर में होना चाहिए इसके लिए सिर्का ले रहा हूँ और कितना जिन लेना पड़ेगा मेरेको मैं आवी एक महिना होगे चालू की है और दो टाइम लेता हूँ मैं चंडे पानी के साथ गराम पानी सिलिया तो मेरेको बहुत सर्दी हो रही और मेरेको आवी डॉक्टर ने ओ गूली आमिशा के लिए काने पा बोला है तो मेरेको क पानी और लिए और करबने होने चाहिए गूली दावा से इसके लिए मेरेको दावा बात आई और जयतुन का जो नमक और आलसी तो आलसी मुझे आलसी काएगा तो फैट बाड़ेगा उससे कोच आई का मतलब हरको चर्वी बिल बिचाड़ेगा आलसी से चीकी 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 अलसी में जो आईल होता है उसमें फैट नहीं होता है अलसी बदाम अखरोट इसके तेल फैट नहीं बलकर फैट को कम करते हैं यह याद रखें तो उससे फैट नहीं बड़ता और यह जो इस्टंट पड़ेवे हैं जिसको भी इस्टंट पड़ते हैं उनको बार बार इसकम इस इस्तमाल किया कर है और दो दू चमज, दो बार रशकंद पूरी दिन वैं तिन तीन चमज भी लना स9 और इसमें एक चछुटकी खाने का सोड़ा मिला सकते है पुछ लोग ऐसे होते हैं गू़ के सिरका नहीं चलता तो उन्हें चाहिए कि एक चुटकी खाने का सोड़ा एक चुटकी जैतुन का नमक दो गिलास पानी में मिला कर दिन में एक बार या दो बार लिया करें इससे भी इन्हें वही फायदा होना मुम्किन है जी राजिस्थान से हैं पल्लवी जी स्वागत है आपका जी नमशकार माम नमस्ते सर अल्लीवीजी स्वागत है आपका मैं तीन मेंने तेन मेंसे पान्टियश आ रही हो हुँ हु हु मेरा भगा उए हुआ फरक जाहता बढ़ हुआ है उपर तक फोटन तक आ गया हुआ है बताइए वेस्टन ट्वालेट है आपके घर में वाकी में सारी चीज़ फोलो कर रहे हूं वेस्टन ट्वालेट भी और उपर बैठना उटना वाकी कुछ नहीं करना ठीके ठीके जितना आपके पास कौन सिया है वो खाते रहे और पांच दिन तक दर्ब की दवा खाएं साथ म में दोनों टाइम और एसीडिटी की दवा खाएं बस पांच दिन उसके बाद आपकी शिकायत दूर हो जाएं जिन चाहिए बहुत कम लोग ऐसे होते जिनका दर्ब बहुत बढ़ता है पिर मुश्किल से कम होता है तो ये दर्ब की दवा जो अलोपैटिक आप ले ले दोनो देती है और आदमी दवा खाता रहता है तो होंसला छोड़ देता है तो पांच दिल ले और फिर उसके बाद ज़रूत नहीं पढ़नी चाहिए इसको पूरे उसके ख़तम कर ले आदा आदा गिराम खाना है कौन से अगर आप ले रहे तो अभी एक डिड़ महीना और चलेग जी तराम जी मैं आजिर हूं आदा स्वागत है आपका जी पेट में क्या होता है बताईए पेट में गयस बहुत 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 है तीक है थीक है दू दू किसम के इलाज होते है एक तो आप कर रहे होंगे तरह तरह के इलाज वो फारी तरह पर फाइदा भी हो जाता होगा एक मुस्तकिल इलाज है जो हमारे सिस्टम को अच्छा करता है पेट के और वो इतना कामियाब और मशूर है घरी नुस्खा है आप इस्तमाल कर सकते हैं और एक कारीकर में मैं कम असकम पांच-छे बार बताता हूं इतन लोगों को फाइदा भगवाद देता है आपके किचन की छे चीजे हैं सौफ, सौट, जीरा अजवाइन, धनिया और मेथी का दाना इस छे चीजे लीजे एक बार और बोलता हूं सौफ, सौट, जीरा, अजवाइन, धनिया और मेथी का दाना सौफ, सौट, जीरा, पानी मिलाएं और ये पानी से दिन में एक बार ये दो बार खाने से आदा घंटा पहले ले लिया तरहें आपको फाइदा होना मुंकिन है जी